एग्जाम के दिन आपको कौन कौन से आइटम लेकर जाने हैं, क्या पहन कर जाना है और एडमिट कार्ड कैसे फिल करके ले जाना है, इस विषय में मैं पहले वीडियो अपलोड कर चुका हूं। वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से देख सकते हैं कि आपको क्या पहन कर जाना है और एडमिट कार्ड कैसे फिल करना है। तो आइए जानते हैं एग्जाम के दिन आपको क्या लेकर जाना है और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस और कोविड नाइन्टीन एडवाइजरी क्या है। जो मैं आपको ये बताने जा रहा हूं वो एडमिट कार्ड के पेज नंबर तीन और पेज नंबर चार में मेंशन है। आपका टाइम वेस्ट न हो इसको रीड करने के लिए, इसलिए मैं यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आपको बता देता हूं कि आपको क्या-क्या लेकर जाना है इसमें। तो एग्जाम के दिन आप जब एग्जाम हॉल में इंटर करेंगे उसके पहले आपके पास एडमिट कार्ड होना चाहिए और उस एडमिट कार्ड के जो चार पेज हैं उसमें फर्स्ट वाले दो पेज यानी कि एक पर अंडरटेकिंग है और दूसरे पर बड़ी साइज का आपने पोस्ट कार्ड साइज का फोटो पेस्ट कर रखा है वो है। तो ये दोनों पेज आपको लेकर जाने हैं। जो फर्स्ट पेज है अंडरटेकिंग उसको पहले से घर से ही फिल करके लेके जाना है और second पेज पर भी जो पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ है वो घर पर ही आपको पेस्ट करके लेकर के जाना है। सिग्नेचर वगैरह सिर्फ एक ही सिग्नेचर छोड़ना है जो एग्जाम हॉल में सिग्नेचर करना है, बाकी आप सारी फॉर्मेलिटीज इसमें घर से करके लेकर जाएंगे और एडमिट कार्ड के दो पेज आपको लेकर जाने जरूरी हैं, फर्स्ट पेज और second पेज। फर्स्ट पेज पर आपकी पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ पेस्ट होगी यानी छोटी फोटो, और पेज नंबर टू पर बड़ी फोटो पेस्ट होगी। ये पेस्ट करके ही घर से ले जाना है आपको। दूसरा, एक आपके पास एडमिट कार्ड हो गया, दूसरा आपके पास एक पासपोर्ट साइज का एडिशनल फोटोग्राफ होना चाहिए यानी छोटा फोटोग्राफ होना चाहिए जो वहां पर आपको अटेंडेंस सीट पर पेस्ट करना है। यहां पर एग्जाम हॉल के दिन आपको बड़े फोटो लेकर जाने की जरूरत नहीं है, जो पोस्ट कार्ड साइज का फोटो होता है वो लेकर जाने की आवश्यकता नहीं है, वो तो सिर्फ आपको पेज नंबर दो पर पेस्ट करके ही लेकर जाना है। एडिशनल कोई लेकर जाने की आवश्यकता नहीं है, एडिशनल आपको एक छोटी फोटो लेकर जानी है। हो सके तो आप दो फोटो ले जाओ, एक में कोई प्रॉब्लम हो जाए तो आप दो एडिशनल फोटो ले जाओ पासपोर्ट साइज की। तो ये दो आइटम हो गए आपके पास, ये दोनों जरूरी हैं। तीसरा, आपको आईडी प्रूफ लेकर के जाना है। आईडी प्रूफ ओरिजिनल होना चाहिए जिस पर आपका फोटो हो। ये आईडी प्रूफ का मतलब इंपॉर्टेंट है, इसके बगैर आपको entry नहीं दी जाएगी। तो आपके पास ये तीन आइटम हो गए, ये तीन आइटम तो जरूरी हैं, ये लेकर के ही जाना है। सबसे पहले एडमिट कार्ड, दूसरा एडिशनल फोटोग्राफ और तीसरा आईडी प्रूफ। ये तीन रिक्वायरमेंट है इन तीनों की, इनके बगैर एग्जाम हॉल में entry नहीं मिलेगी। इसके अलावा अगर आप ले जाना चाहें तो पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं। अगर नहीं ले जाना चाह रहे हैं तो वाटर वहां भी अवेलेबल होता है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा आप पर्सनल सैनिटाइजर 50 एम एल का ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं, वहां भी ये अवेलेबल रहता है सेंटर पर भी सैनिटाइजर। तो ये है इंपॉर्टेंट चीज। इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनको सर्टिफिकेट लेके जाना है और स्क्राइब के रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे अंडरटेकिंग है और फिर स्क्राइब का भी आईडी प्रूफ है वो लेके जाना है। खुद का तो आईडी प्रूफ और सर्टिफिकेट लेके जाना ही है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को। इसके अलावा जो आईडी प्रूफ हैं उसमें कौन-कौन से आईडी प्रूफ मान्य हैं, क्योंकि आईडी प्रूफ को लेकर स्टूडेंट्स को काफी डाउट रहता है। तो मैं आपको यहां सजेस्ट करूंगा कि आधार कार्ड सभी के पास होता है, आप आधार कार्ड ले जा सकते हैं। किसी के आधार कार्ड में थोड़ा बहुत माइनर अगर मिस्टेक होता है, नेम में थोड़ा सा मिस्टेक होता है, स्पेलिंग मिस्टेक एक वर्ड का, तो इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है, तो आप आधार कार्ड यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आप आधार कार्ड का जो इनरोलमेंट आईडी होता है, आपने जस्ट आधार कार्ड बनवाया है या उसमें अपडेट करवाया है जिसमें फोटो लगा होता है, तो आप वो भी ले जा सकते हैं। इसके बाद में आधार कार्ड के अलावा आप पैन कार्ड ले जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हैं, ट्वेल्थ बोर्ड का एडमिट कार्ड ले जा सकते हैं जो इस साल आपने ट्वेल्थ की एग्जाम दी होगी, registration कार्ड ले जा सकते हैं। इसके अलावा जो आपके पास में कोई government की आईडी है जिस पे आपका फोटो लगा है वो आप ले जा सकते हैं। इसमें वोटर आईडी कार्ड आप ले जा सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड में फोटो होती है, सारी डिटेल्स होती हैं, तो वो ले जा सकते हैं। तो ये आईडी प्रूफ आपके लिए परमिटेड हैं और इनमें कोई एक आईडी प्रूफ ले जाएं। इसके अलावा आपको एग्जाम सेंटर पे समय से रिपोर्ट करनी है। कोई भी कैंडिडेट को जो क्लोजिंग टाइम है, गेट का क्लोजिंग टाइम एडमिट कार्ड में इंडिकेट है एक बज के तीस मिनट, उसके बाद entry नहीं दी जाएगी। मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूंगा कि आप कम से कम टू आवर्स पहले आप सेंटर पर पहुंच जाएं। इसके बाद में एडमिट कार्ड पर एक टाइम दिया गया है। स्टूडेंट्स को काफ़ी डाउट रहता है कि अगर उस टाइम पर अगर हम नहीं पहुंच पाएंगे तो क्या होगा। तो जो इस एडमिट कार्ड में टाइम दिया गया है, वैसे तो आपको उसी टाइम पर पहुंचना चाहिए। बाय the way अगर उस टाइम पे नहीं पहुंच जाते, पहुंच पाते हैं, लेट हो जाते हैं, तो जो लास्ट टाइम है रिपोर्टिंग का, गेट क्लोजिंग का, उस तक तो आपको पहुंचना ही होगा, उसके बाद entry नहीं मिलेगी आपको।
इसके बाद में आगे है जो सेंटर की लोकेशन है, मैंने कल के वीडियो में भी बताया था कि सेंटर की लोकेशन है वो आप पहले विजिट कर लें या अपने पेरेंट्स को बोल दें या फिर नेट पर सर्च कर लें। उसके लिए आप एक माइंड में पहले ही रूट तैयार कर लें, आपको घर से निकलने के बाद कैसे कैसे एग्जाम सेंटर तक पहुंचना है, आपका ट्रांसपोर्ट क्या होगा, एग्जाम सेंटर पर कितनी देर पहले पहुंचना, ये आप पहले ही माइंड में सेट कर लें एग्जाम में जाने से पहले, ताकि आपको वहां पर कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद में जो कैंडिडेट्स रिलीजन या फिर कस्टमरी ड्रेस पहन के जाना चाहते हैं, जैसे बुर्का हो गया, कृपाण हो गया, जो सिख कैंडिडेट हैं, पगड़ी हो गया, तो ये इस प्रकार की अगर आप ड्रेस पहन के जाना चाहते हैं तो चेकिंग के लिए आपको पहले जाना होगा, कम से कम वन आवर्स पहले तो जाना ही होगा, यानी कि एटलीस्ट आप बारह साढ़े बारह बजे तक तो पहुंच जाएं, ताकि वहां आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, आसानी से चेकिंग होके entry मिल जाए आपको। तो ये तो थे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस कि आपको क्या लेकर जाना है, क्या नहीं लेकर जाना। अच्छा, नहीं लेकर जाने वाली बात मैंने आपको बता दी थी वैसे उस वीडियो में जो ड्रेस कोड का वीडियो था। जो मैंने अभी आइटम बताए हैं इनके अलावा आपको बाकी कुछ भी नहीं लेकर के जाना है। जो तीन आइटम मैंने बताए हैं और इसमें दो और हो गए वाटर बॉटल और सैनिटाइजर, ये पांच के अलावा पांच आइटम कौन कौन से हो गए आपके? एडमिट कार्ड हो गया, एडिशनल फोटोग्राफ हो गया और इसके बाद में आपका आईडी प्रूफ हो गया। तीन तो मस्ट है और दो एडिशनल हैं, लेके जाना चाहें तो ले जा सकते हैं, वाटर बॉटल और सैनिटाइजर। ये पांच के अलावा आपने और कुछ भी नहीं लेकर के जाना है। रफ वर्क के लिए वहां पर आपको पेपर उसी क्वेश्चन पेपर के लास्ट में स्पेस रहता है, उसी पर रफ वर्क करना है, इसलिए रफ वर्क के लिए भी कुछ भी लेके नहीं जाना है और पेन वगैरह आपको वहां सेंटर पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये ही आइटम आपको लेकर जाने हैं। इसके बाद में जो कोविड नाइन्टीन के लिए एडवाइजरी जारी की है, वो एडवाइजरी में कुछ सेंटर्स के लिए इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। कैंडिडेट्स के लिए इसमें मेन और इम्पोर्टेंट यही है कि आपको मास्क वहां से मिलेगा, एग्जाम सेंटर में एन नाइन्टी फाइव मास्क मिलेगा। अगर आप घर से कोई मास्क पहन के जा रहे हैं तो उसको वहां रिमूव करना पड़ेगा और वो फ्रेश मास्क जो एन नाइन्टी फाइव वहां मिलेगा वही आपको लगाना है। बस यही एडवाइजरी के लिए, बाकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं सेंटर के लिए हैं और आपको वहां पर गाइड कर दिया जाएगा। ये कोविड नाइन्टीन के जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, वहां आपको सैनिटाइजर मिलेगा, वाटर मिलेगा, ये सब फैसिलिटी वहां सेंटर पर मिलेगी। तो ये इंस्ट्रक्शंस हैं कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड। आपको ध्यान रखने वाली बातें यही हैं कि आपको ये तीन आइटम जरूर लेके जाने हैं और एग्जाम सेंटर पर टाइमिंग से पहले आपको पहुंचना है। वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है, इसलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हुए आपके उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं। Best of luck.